इंदौर नगर निगम ने शहर में मौजूद आईडीए की जर्जर हुई इमारत को तोड़ने की कार्रवाई की। नगर निगम के अमले ने आईडीए की नार्थतोड़ा स्थित इलाके में 40 साल पुरानी इमारत को तोड़ने की कार्रवाई की है। हालाँकि इमारत को तोड़ने से पहले उसे खाली करवा लिया गया था। आईडीए की खतरनाक बिल्डिंग पर चला निगम का बुलडोजर। 40 साल पुरानी बिल्डिंग को खतरनाक घोषित कर चुका था प्रशासन। इंदौर में जर्जर इमारतों को तोड़ने का ऑपरेशन। इंदौर में सरवटे बस स्टैंड पर होटल हादसे के बाद नगर निगम शहर में लगातार जर्जर और कमजोर भवनों को तोड़ने की कार्रवाई कर रहा है। इसी कड़ी में आईडीए की खतरनाक बिल्डिंग को जमींदोज करने के लिए निगम का अमला नार्थतोड़ा इलाके में पहुँचा। दरअसल नार्थतोड़ा इलाके में आईडीए की 40 साल पुरानी इमारत थी, जो काफी जर्जर और कमजोर हो चुकी थी, जिसकी हालत देखकर जिला प्रशासन ने उसे खतरनाक घोषित किया था।
आ, आज जो ये कार्रवाई हो रही है नॉर्थ तोड़ा के अंदर, जो कि सेंट्रल कोतवाली थाना क्षेत्र के अंदर आता है, यहाँ पर नाले के किनारे बहुत पुरानी आईडीए की दो बिल्डिंग थी जिसमें नब्बे से अधिक तक परिवार रहते थे और साथ में जो इसका एमओएस का जो हिस्सा था उसके अंदर कुछ लोगों ने पीछे 25 के आसपास लगभग अपने कच्चे मकान झोपड़े बना लिए थे। हमेशा ये होता था कि जब ये पानी आता था, यहाँ तक पानी आता था, पानी आने के बाद इसको खाली कराया जाता था, यहाँ पे जो लोग रहते थे वो असुरक्षित थे। साथ में ये बिल्डिंग इतनी पुरानी और जर्जर हो चुकी थी कि जिसको कहना खतरनाक घोषित कर दिया गया था। लिहाजा एक लंबे समय से प्रशासन इसको खाली कराने के लिए प्रयासरत था और आप बाद में प्रशासन, नगर निगम और आईडीए ने मिलकर के इसको खाली कराया। वर्तमान स्थिति में ये पूरा खाली हो चुका है। अब स्थिति ये बचती है कि इसके पीछे जो 24 मकान हैं वो 24 मकान खाली कराने में थोड़ा सा वक्त लगा था और उसके अंदर फिर आखिरी में ये हुआ कि अभी जब आईडीए की तरफ से जो यहाँ एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है, मेरी और एसडीएम साहब की जब उनसे बात हुई और उन्होंने कहा कि ये खाली हो चुका है, सामान अंदर नहीं है, सिर्फ ताले लगे हैं, लिहाजा उन्होंने लिख करके दिया। और जब उन्होंने लिख करके इस बात को दिया उसके बाद मैंने यहाँ रिमूवल शुरू कराया।
नार्थतोड़ा इलाके में नाले के पास बनी करीब चार दशक पुरानी ये बिल्डिंग बार बार बड़े हादसे को बुलावा दे रही थी। निगम द्वारा इसे खतरनाक घोषित किया गया था। बेदखली के आदेश के बाद इंदौर विकास प्राधिकरण ने बिल्डिंग में वैध और अवैध रूप से रहने वाले परिवारों को सुविधानुसार दूसरी जगह शिफ्ट किया। हालाँकि इस दौरान आईडीए को विरोध का सामना भी करना पड़ा।
आ, ये अतिक्रमण तो इसे शब्द क्या कहेंगे, दरअसल ये आईडीए की बिल्डिंग थी दो, जिसमें कुछ वैध और कुछ अवैध रूप से लोग रह रहे थे, जिसे गत दिनों उनके द्वारा रिक्त कराकर और अन्य जगह उनकी व्यवस्था कर दी गई थी, जिसमें लगभग तिरानवे परिवार की सूची हमें दी गई थी। इसके अलावा आसपास कुछ झोपड़ियाँ जो एमओएस में बन गई थी उसे भी आईडीए द्वारा रिक्त कराकर हमें प्रमाण पत्र दिया गया है। तो भविष्य में इस स्थान का कुछ समुचित उपयोग हो सके, उसके लिए आज भारी पुलिस बल और मजिस्ट्रेट के साथ में मैं खुद यहाँ मौजूद हूँ और ये डिमोलिशन की कार्रवाई चल रही है।
बिल्डिंग को पूरी तरह खाली करवाने के बाद उपायुक्त Mahendra Singh Chouhan के नेतृत्व में चार जेसीबी, चार पोकलेन सहित करीब 100 से अधिक लोगों का अमला बिल्डिंग को तोड़ने पहुंचा था। इस दौरान सेंट्रल कोतवाली के एसडीएम सुनील झा सहित जिला प्रशासन के अधिकारी भी मौजूद रहे। Bureau report, MP news, Indore.